मुकेश जी के इस गाने का किस्सा बड़ा इंटरेस्टिंग है। मुकेश जी जब इस गाने को रिकॉर्ड करने पहुंचे, जब जब इस गाने की धुन सुनी तो मुकेश जी चौंक गए। मुकेश जी ने इसके संगीतकार को कहा, यार इसकी धुन तो पहले ही रिकॉर्ड हो चुकी है लता जी की आवाज़ में, ये गाना तो पहले ही बज रहा है, आपकी धुन चोरी हो गई। तो म्यूजिक डायरेक्टर भी हैरान हो गए, कौन सा ये गाना था और इस गाने की धुन किसने चुराई, धुन चुरा करके कौन सा गाना बनाता, ये मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार, मैं महेश कोहली BOLLYWOOD sangeet ke safar se। दोस्तों आज मैं जिस धुन के बारे में बात कर रहा हूं, ये धुन थी म्यूजिक डायरेक्टर दान सिंह की। दान सिंह बॉलीवुड के एक ऐसे म्यूजिक डायरेक्टर रहे हैं जिनको नोटिस नहीं किया गया। इनका जो फेमस गाना था वो मुकेश जी ने ही गाया था, माई लव का वो तेरे प्यार का गम। इसी गाने से ये म्यूजिक डायरेक्टर पहचाने गए। इन्होंने काम तो बहुत बेहतर किया, मुकेश जी ने इनके अधिकतर गाने गाए, मगर दान सिंह को वो पॉपुलैरिटी नहीं मिल पाई जितनी पॉपुलैरिटी दान सिंह को मिलने चाहिए थी। अब इसके पीछे क्या राजनीति, क्या पॉलिटिक्स थी, इसका नहीं पता, मगर दान सिंह के गाने काफ़ी चोरी हुए, ये बात सच है। उसमें से एक गाना ये भी था जिस, जिसका किस्सा मैं आपसे कहने जा रहा हूं। तो दोस्तों इसी दान सिंह, यही दान सिंह जो संगीतकार थे, इनके गाने की एक रिकॉर्डिंग थी। इन्होंने एक गाना बनाया था और उस गाने के लिए इन्होंने रिकॉर्डिंग पर मुकेश जी को बुलाया। जैसे मुकेश जी रिकॉर्डिंग पर पहुंचे, ये म्यूजिक डायरेक्टर इस गाने की धुन मुकेश जी को समझाने लगे, सिखाने लगे। मुकेश जी ने जैसी धुन सुनी, अब मुकेश जी आश्चर्यचकित रह गए। उन्होंने सीधा उस संगीतकार को कहा, यार इसकी धुन तो चोरी हो गई। म्यूजिक डायरेक्टर चौंके, कहाँ धुन चोरी हो गई, कैसे धुन चोरी होगी? तो मुकेश जी ने बताया, लता जी ने इस धुन पे गाना गाया है जो धुन आप मुझे सुना रहे हो, और ये गाना फिल्म के अंदर आ चुका है। तो मुकेश जी ने इस गाने की धुन जिसको रिकॉर्ड करने वो पहुंचे थे, लता जी की आवाज में पहली सुन चुके थे जो गाना रिकॉर्ड हो चुका था इस गाने से पहले लता जी का। अब संगीतकार चौंके कि मेरा गाना कैसे चुरा लिया गया, कहां पर चुरा लिया गया। अब मुकेश जी इस संगीतकार को जानते थे, ये संगीतकार पार्टी के बड़े शौकीन थे, तो अक्सर फिल्मी पार्टीज में ये जाया करते थे, तो वहीं ये अपनी धुनें भी सुनाया करते थे। तो दान सिंह ने अपनी ये धुन किसी को सुनाई और ये धुन उसके बाद चोरी हो गई। जब मुकेश जी रिकॉर्ड करने दान सिंह का गाना पहुंचे, तब मुकेश जी ने दान सिंह को बताया कि आपकी धुन चोरी हो गई और गाना रिकॉर्ड हो चुका लता जी की आवाज में।
अब मुकेश जी ने फिर दान सिंह को सलाह दी कि भैया पार्टी में कम जाया करो, बातें ज़्यादा मत करा करो और अपनी धुनें हर किसी को मत सुनाया करो। ये मुंबई है, यहाँ पर आपकी अगर इस, इसी तरीके से धुनें सुनाते रहोगे पार्टी में तो आपकी धुन चोरी हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो खैर इस म्यूजिक डायरेक्टर ने फिर मुकेश जी को कहा अगर मेरी धुन ये चोरी हो गई तो कोई बात नहीं। और मुकेश जी के लिए फिर इस गाने की दोबारा धुन बनी और मुकेश जी ने इस गाने को फिर दोबारा रिकॉर्ड किया। जी हाँ, ये एक गाना था मुकेश जी का जो फिल्म भूलना जाना में आया था। भूलना जाना 1965 में आई थी, इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे दान सिंह और गाना था पुकारो मुझे मेरा नाम लेकर पुकारो कि मुझको तुमसे अपनी खबर मिल रही है।
पुकारो मुझे नाम लेकर पुकारो मुझे तुमसे अप।
ये गाना मुकेश जी का पहली चोरी हो गया था, लता जी ने इस गाने को गाया था। अब कहां पर इसकी धुन, इस गाने की धुन टपाई गई थी, कौन सा इस गाने का गाना पहली बन चुका था? जी हाँ, लता जी का ये मशहूर गाना है, वो गाना है फिल्म खानदान का। खानदान भी 1965 में आई थी और लता जी का वो गाना है तुम ही मेरे मंदिर, तुम ही मेरी पूजा, तुम ही देवता हो।
तुम ही मेरे मंदिर।
तो इसके म्यूजिक डायरेक्टर थे रवि। अब पता नहीं रवि तक ये धुन कैसे पहुंची और खानदान का ये गाना लिखा था तुम ही मेरे मंदिर राजेंद्र किशन ने। और जो ये गाना था दान सिंह का पुकारो मुझे मेरा नाम लेकर के पुकारो, इस गाने को लिखा था गुलजार साहब ने। हालांकि इसमें भी कंट्रोवर्सी है, बहुत लोग कहते हैं कि ये गाना गुलजार का नहीं था, ये किसी और ने लिखा। दान सिंह जयपुर के रहने वाले थे, आखिर में डेथ भी उनकी जयपुर राजस्थान में हुई। तो दोस्तों ऐसे भी किस्से हुए हैं, ऐसे किस्से मैं आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। महेश कोहली को दीजिएगा इजाजत, good bye, good luck and take care.